हेलो दोस्तों नमस्कार, MCC CLASSES में साथियों आपका बहुत बहुत स्वागत है। और दोस्तों आपके लिए एक इन्फॉर्मेशन है कि जितनी भी अभी तक परीक्षा ऐप पे टेस्ट सीरीज चल रही थी दोस्तों, खासकर आपकी MP police की और MP police के साथ जितनी भी टेस्ट सीरीज चल रही थी उनकी प्राइस अब बढ़ने वाली है। यानी कि आपकी जो प्राइस है वो 27 जनवरी से आपकी ये प्राइस बढ़ जाएगी। अभी आपकी 279 है दोस्तों, ठीक है, इसमें वृद्धि होने वाली है, तो आप इस चीज़ को अभी खरीद सकते हैं। साथ में मैं बात करना चाहूँगा दोस्तों, अगर आप लेना चाहते हैं और कोड यूज़ कर सकते हैं MCC 50, अगर ये कोड आप यूज़ कर सकते हैं तो आपको 50% का डिस्काउंट, जितना मैंने प्राइस बताया है इस पे डिस्काउंट भी मिल जाएगा। तो दोस्तों आपको एक इन्फॉर्मेशन और बता देता हूँ थोड़ी सी मैं। तो इन्फॉर्मेशन ये है दोस्तों कि जो परीक्षा ऐप पर सभी टेस्ट सीरीज के प्राइस है दोस्तों 27 जनवरी 2021 से बढ़ने वाले हैं। यानी कि MP police की जो टेस्ट सीरीज है जिसकी प्राइस दोस्तों अभी 279 है, इसकी जगह पर 299 हो जाएगी। यदि आप खरीदना चाहते हैं तो दोस्तों ये कोड यूज़ कर सकते हैं MCC 50, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक भी दे रखा है, यहाँ से आप यूज़ कर सकते हैं। MCC 50 capital में आप सर्च कीजिएगा, है ना, मतलब आपको अप्लाई करना है जिससे 50% का डिस्काउंट मिल जाएगा। अभी टेस्ट सीरीज 279 की आ रही है, इस पर 50% का डिस्काउंट मिल जाएगा। तो बहुत सारी टेस्ट सीरीज है MPPSC की, ए, आपकी रेलवे की ले सकते हैं आप, NTPC की ले सकते हैं, जो भी आप लेना चाहें इस पर आप डिस्काउंट जल्द से जल्द कीजिएगा। लेकिन तो धन्यवाद साथियों, चलिए आगे बढ़ते हैं हम।
हेलो दोस्तों नमस्कार, MCC CLASSES में साथियों आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज हम देख रहे हैं मध्य प्रदेश कांस्टेबल का आपका पेपर नंबर दोस्तों 18 सितंबर का, जो कि है इवनिंग शिफ्ट का। अगर आपने मॉर्निंग शिफ्ट का नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाइए और पुराने वीडियो को आप देख सकते हैं दोस्तों। चलिए, वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा अगर वीडियो अच्छा लगे तो, ताकि इसी प्रकार की जानकारी आपके पास समय समय पर पहुँचती रहे। यदि आप दोपहर 12 बजे, 12:30 बजे लाइव क्लास से नहीं जुड़ते हैं तो लाइव क्लास से भी जुड़ जाइए, MP GK की होती है और इवनिंग में 8:30 बजे होती है दोस्तों, तो उससे जुड़ना बिल्कुल ना भूलें। चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। हमारा पहला प्रश्न आता है यहाँ पे कि निम्नलिखित में से भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव कौन सा है? तो मध्य प्रदेश का नहीं पूछा, इसमें भारत का पूछा है कि भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव कौन सा है दोस्तों। तो जो भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव है दोस्तों वो है गंगा नदी डॉल्फिन। कौन है दोस्तों? गंगा नदी डॉल्फिन, ये आपको याद रखना है। तो गंगा नदी में पाई जाने वाली डॉल्फिन भारत की राष्ट्रीय जलीय जीव है दोस्तों। और डॉल्फिन एक नेत्रहीन जलीय जीव है, इसका लेकिन जो घात रहती है वो शक्ति अत्यंत बहुत तीव्र होती है, ठीक है। तो इसलिए ये क्या है, भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव रखा गया है। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों हमारा, अगले क्वेश्चन की हम बात करते हैं, निम्न में से किस निकाय ने 2015 में योजना आयोग का स्थान लिया? तो योजना आयोग की जगह कौन आ गया दोस्तों? अब हमारा आ गया नीति आयोग। कौन आ गया दोस्तों? नीति आयोग। तो 1 जनवरी 2015 को दोस्तों हमारे नीति आयोग की स्थापना की गई, ये आपको यहाँ पे याद रखना है। दूसरी बात हम करें दोस्तों तो इसके जो अध्यक्ष होते हैं दोस्तों वो होते हैं हमारे पीएम, यानी कि जो भी प्रधानमंत्री रहते हैं वो, और वर्तमान में हमारे पीएम मोदी जी हैं, ठीक है। दूसरी हम इसके बारे में बात करेंगे दोस्तों, इसके उपाध्यक्ष कौन है? तो इसके उपाध्यक्ष है राजीव कुमार। कौन है दोस्तों? उपाध्यक्ष हैं इसके राजीव कुमार। तो ये आपको यहाँ पे याद रखना है।
दोस्तों इसकी सीईओ भी आ जाते हैं कई बार, ठीक है, अमिताभ कांत। कौन है दोस्तों? अमिताभ कांत। तो ये तीन दोनों तीनों चीज़ें आपको याद रखना है। स्थापना 1 जनवरी 2015 को हुई थी और इसको ख़त्म करने की जो घोषणा की थी वो पहले ही कर दी थी दोस्तों 15 अगस्त 2014 को, ठीक है, 15 अगस्त 2014 को। तो ये भी आपको याद रखना, ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा एग्जाम में पूछा जा रहा है अब, ठीक है। चलिए आगे हम पढ़ते हैं दोस्तों, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। निम्न में से दोस्तों राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाते हैं? दोस्तों अगर आपको मैं होमवर्क देता हूं तो उस क्वेश्चन का आप आंसर आप कमेंट में प्लीज़ ज़रूर कीजिए, ठीक है, जिससे आपको क्या है कि थोड़ा फ़ायदा मिलेगा उस चीज़ से, ठीक है। तो अब मैं पूछने वाला हूं दोस्तों, हालांकि आपका ये तो मनाते हैं हम 24 जनवरी के दिन मनाते हैं, ये आपको याद होना चाहिए, ठीक है। कल ही हमने मनाया है, लेकिन आपको क्या है दोस्तों इसकी थीम बताना है मुझे। क्या बताना है दोस्तों? थीम। तो इसकी थीम क्या रखी गई थी वो कमेंट कीजिएगा, ठीक है। चलिए 8 मार्च की हम बात करें तो 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के रूप में हम मनाते हैं, ठीक है। 21 जनवरी को दिन तीन राज्यों की स्थापना दिवस है दोस्तों, मणिपुर की है, मेघालय की है और त्रिपुरा की, इन तीनों राज्यों की स्थापना हम मनाते हैं, ठीक है। और 10 मार्च के दिन आता है दोस्तों केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल की स्थापना, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल की स्थापना इस दिन हुई थी, ठीक है। वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक कर दीजिए दोस्तों। किस विधेयक को बिल या किस विधेयक को मात्र लोकसभा में प्रस्तुत किया जाता है? तो दोस्तों एकमात्र विधेयक है जिसको हम धन विधेयक को जिसको हम लोकसभा में पारित करते हैं, और ये धन विधेयक अनुच्छेद 110 के अनुसार है, ये भी आपको यहाँ पे याद रखना है, ठीक है। इसी में इसकी परिभाषा वगैरह दे रखी है अनुच्छेद 10 की। अगला है महाजनपद युग में उज्जैन किसकी राजधानी था? तो महाजनपद काल की बात करें, उज्जैन दोस्तों हमारी अवंती की राजधानी था। अवंती की दो राजधानी थी, एक उज्जैनी जिसको हम उज्जैन बोलते हैं, एक महेश्वर जिसको हम पहले महिष्मती महिष्मती बोलते थे। तो दोनों ही अवंती की राजधानी थी। ये उत्तरी राजधानी थी और ये आपकी महेश्वर जो दक्षिणी राजधानी थी, ठीक है। तो अवंती मालवा जनपद का प्राचीन नाम है, ये भी आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है अमरकंटक किस जिले में है दोस्तों? अमरकंटक हमारा किस जिले में है? तो ये हमारा अनूपपुर जिले में पड़ता है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। दोस्तों भोजपुर बात करें, भोजपुर यानी कि रायसेन जिला, ये ना मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा शिवलिंग दोस्तों आपका यहीं पे भोजपुर में, ठीक है। इटारसी की बात करें तो दोस्तों सबसे बड़ा रेलवे जंक्शन है हमारा इटारसी, ये भी आपको यहाँ पे याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, कुछ मैथ्स रीजनिंग के क्वेश्चन बीच में आते हैं दोस्तों, ये पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगी, तो इसको भी आप पढ़ते रहिए। आबादी के हिसाब से भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है दोस्तों? तो भारत का राज्य सबसे बड़ा यानी कि आपका आबादी यानी जनसंख्या में हमारा कौन सा है दोस्तों? उत्तर प्रदेश, ठीक है। तो उत्तर प्रदेश आबादी के हिसाब से भारत का सबसे बड़ा राज्य है। और दोस्तों ये सघन आबादी जो बसी है ना, गंगा और नदी और यमुना नदी के मैदानों में बसी है, ठीक है, लगभग छः करोड़ के आसपास की संख्या, ठीक है। और ये टोटल भारत की सबसे ज़्यादा जनसंख्या इसी राज्य में हमको मिलती है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, इसी के आगे बढ़ते हैं कि दुनिया में भारत सबसे बड़ा मुक्ति मुक्त साहित्य महोत्सव भारत में सालाना आयोजित किया जाता है, इसे क्या कहते हैं? तो आपको याद होगा दोस्तों जयपुर साहित्य महोत्सव सबसे बड़ा साहित्य महोत्सव है, जो हर वर्ष आयोजित किया जाता है। लगभग 2006 से ये कंटिन्यू चल रहा है। इसको जे एफ एल के नाम से भी जानते हैं, जे एफ एल के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है। अगला है नर्मदा नदी के समानांतर कौन सी नदी बहती है? तो नर्मदा नदी इस प्रकार से बहती है और इसी प्रकार से आपकी कौन सी नदी बहती है दोस्तों? ताप्ती नदी। तो नर्मदा और ताप्ती बिल्कुल समानांतर नदियां बहती है, ठीक है दोस्तों। अब आपको कमेंट करना है दोस्तों हमारा ताप्ती नदी इसकी लंबाई कितनी है, ये आपको कमेंट करना है, ठीक है। चलिए देनवा नदी की लंबाई बता दें दोस्तों, तो देनवा नदी की लंबाई है डेढ़ सौ किलोमीटर। तवा की बात करें तो एक सौ सत्रह किलोमीटर और देनवा नदी जो है तवा नदी की साथी मतलब इसी में इसी की लगती है, ठीक है। और शिप्रा नदी आपको पता ही होगा एक सौ पंचानवे किलोमीटर। तो ये चीज़ आपको यहाँ पे याद रखना है दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, बिहू कहाँ का त्यौहार है दोस्तों? तो बिहू किस राज्य का त्यौहार है दोस्तों? तो बिहू हमारे असम का त्यौहार है। कहाँ का है दोस्तों? असम का। घूमर कहाँ का है? तो घूमर राजस्थान में होता है दोस्तों, और है ना, और अपन बात करें केरल में कथकली। तो ये दोनों तीनों आपको यहाँ पे याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं, जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है? तो जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान हमारा उत्तराखंड में है, ठीक है। उत्तराखंड की राजधानी देहरादून आप जानते होंगे दोस्तों। चलिए तो ये आपका कंप्लीट है यहाँ पे। आगे हम बढ़ते हैं दोस्तों, उत्तर उत्तर प्रदेश जानते हैं लखनऊ, उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ हो गई गोमती नदी किनारे। हिमाचल प्रदेश की आपको याद होगा दोस्तों शिमला है, और असम की हमारी क्या हो जाएगी दोस्तों? दिसपुर। अगला है भारत का ग्रैंड ओल्ड मैन के नाम से हम किसे जानते हैं? तो भारत के ग्रैंड ओल्ड मैन के नाम से हम जानते हैं दोस्तों दादा भाई नौरोजी को, ठीक है, ये आपको याद रखना है। तो दादा दादा भाई नौरोजी को भारतीय राजनीति का पितामह भी कहा जाता है, ठीक है। तो ग्रैंड ओल्ड मैन के नाम से हम दादा भाई नौरोजी को जानते हैं। अगला प्रश्न है, प्राचीन शहर उज्जैन किस नदी के किनारे? तो उज्जैन आपको पता होगा दोस्तों शिप्रा नदी के किनारे स्थित है, ठीक है, जिसकी लंबाई एक सौ पंचानवे किलोमीटर है। अभी नर्मदा शिप्रा लिंक परियोजना भी स्थापित की जा चुकी है, है ना, सिंहस्थ परियोजना के हिसाब से इसको जाना जाता है। कालिदास की नगरी के नाम से जानते हैं दोस्तों उज्जैन को, महाकाल की नगरी के नाम से जानते हैं, विक्रमादित्य की राजधानी हुआ है ये शहर, ठीक है। चलिए, और समुद्र मंथन आपका यही हुआ था, ये भी आपको याद होना चाहिए, ठीक है। चलिए, सीबीआई के वर्तमान निदेशक कौन है? तो दोस्तों सीबीआई के जो वर्तमान है वो है ऋषि कुमार शुक्ला, इसमें ऑप्शन में नहीं है तो ऋषि कुमार शुक्ला आपको याद रखना है, ठीक है, ये ऋषि कुमार शुक्ला जी, ठीक है। चलिए, उस टाइम पे आलोक कुमार वर्मा जी थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों विषम, ये आपका रीजनिंग का कुछ क्वेश्चन है जो आपको सोल्व करना है, और डेली एक प्रैक्टिस सेट लगाइए जिसको आपको कॉन्फिडेंस ऑटोमेटिक बिल्डअप होगा। भारतीय राष्ट्रीय हाँ सॉरी राष्ट्रीय रक्षा दिवस कब मनाते हैं दोस्तों? तो राष्ट्रीय जो रक्षा दिवस मनाते हैं हम, वो मनाते हैं हम तीस तीन मार्च को। कब मनाते हैं दोस्तों? तीन मार्च को ये राष्ट्रीय रक्षा दिवस मनाते हैं, ये आपको यहाँ पे याद रखना है दोस्तों, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं हम दोस्तों। वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ इसको शेयर जरूर कीजिएगा, है ना। क्वेश्चन है आपका, भारत का पहला रक्षा विश्वविद्यालय किस कहाँ स्थापित किया गया? तो भारत का पहला रक्षा विश्वविद्यालय दोस्तों हमारे हरियाणा में स्थापित किया गया, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, उस समय तत्कालीन मनमोहन सिंह की सरकार थी, उस टाइम पे उन्होंने किया था दोस्तों, तो ये आपको याद रखना है, गुड़गांव हरियाणा, ठीक है। चलिए आगे हम बात करते हैं दोस्तों दिल्ली। तो दिल्ली राष्ट्रीय राजधानी, पंजाब जानते हैं, पंजाब की आपकी चंडीगढ़ है, हरियाणा की भी पंजी उत्तर प्रदेश की हम चर्चा कर चुके हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन आता है, इसी के साथ साथ हम बात करते हैं दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा। ये जो भी क्वेश्चन बाकी रीजनिंग मैथ्स के आते हैं आपको पूरे पूरा पेपर लगाना है, आपको डेली एक सीट दी जा रही है। मध्य प्रदेश में जिलों की कुल संख्या कितनी दोस्तों? तो मध्य प्रदेश में जिलों की कुल संख्या वर्तमान में हो गई है बावन, उस टाइम पे इक्यावन सबसे ज़्यादा थी, तो ये भी आपको यहाँ पे याद रखना है। चलिए आगे बात करते हैं दोस्तों, भारत में बाल दिवस कब मनाते हैं? तो भारत में बाल दिवस कब मनाया जाता है दोस्तों? तो ये मनाते हैं हम चौदह नवंबर को, ठीक है। तो चौदह नवंबर को बाल दिवस हम नेहरू जी की याद में मनाते हैं दोस्तों, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आता है दोस्तों हमारा, आगे की चर्चा करते हैं। केंद्रीय फिल्म बोर्ड, ठीक है, केंद्रीय फिल्म प्रमाण प्रमाणन बोर्ड बोर्ड सी बी एफ एस, ठीक है, इसकी स्था इसके अध्यक्ष कौन है दोस्तों? इसके अध्यक्ष कौन बने? तो ये बन गए दोस्तों प्रसून जोशी। कौन बन गए दोस्तों? प्रसून जोशी, ये आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, अभी अनुपम खेर थे, अभी वर्तमान में वापस से इनको बना दिया गया है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की हम बात करते हैं दोस्तों, अगर इसमें कुछ गड़बड़ हो तो मुझे कमेंट जरूर कीजिएगा, ठीक है। चलिए आगे हम बात करते हैं दोस्तों, ये आपके क्वेश्चन यहाँ पे कंप्लीट होते हैं। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा दोस्तों और बेल आइकन दबा दीजिएगा और साढ़े बारह बजे दोपहर में जुड़ना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद साथियों।